अगर आप website अपने mobile से manage करना चाहाते हैं और ऐसे में कोई भी update आ जाता है जैसे कि अगर आपने WordPress के तुरू यहाँ पर website बनाई है और ऐसे में WordPress में update आ जाता है तो उसे किस तरीके से update करेंगे अपने mobile से ही इसी के साथ में अगर आपका वहाँ पर site issue आ रहा है तब आप उसे किस तरीके से solve करेंगे इसी के साथ में अगर कोई अन कोई अपडेट आ जाता है तो अपने mobile से ही उसे किस तरीके से update कर सकते हैं तो चलिए आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं तो सबसे पहले मैंने अपनी mobile में website को open कर लिया है ठीक है open करने के बाद में आपको जो अपडेट के साथ में प्लाजम जो की मैंने हम पर डाउनलोड कर रखे हैं तो उनके भी यहां पर update आ ठीक है तो इन इस सारे को किस तरीकी से हम update करेंगे आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं सबसे पहले हम बंट प्रेस को अपडेट करेंगे चैक पर हम simply क्लिक करें और अब यह हमारा जो बंट प्रेस है वो यहां पर update हो जाएगा ठीक है जो भी current में बर्जन चलता होगा बंट प्रेस का वो यहां पर सोख होने लगेगा और आप जिस भी डेट में update करते हैं वो आपको सारा को सोख हो जाएगा ठीक है तो चलिए हम यहां पर थोड़ा वे बंट प्रेस 6.5 जो की latest version है नीचे से आप उपर की तरफ स्क्रोल करेंगे गो टू डेक्स वोर्ड अपडेट इस पर आप सिंप्ली किलिक करेंगे आपके साबने डेक्स वोर्ड आ जाएगा कुछ इस तरीके से उसके बाद में आपको अपडेट प्लाज ठीक है इस पर तो आप देख सकते हैं यहाँ पर अपडेट देखने को मिलना है तो हम चलिए हैं इन्हें सिलेक्ट करते हैं और अफडेट कर देते हैं अब जो हमारे अपडेट है वो प्लाज हो रहे हैं ठीक है? जैसे कि एक और यहाँ पर दूसरा अपडेट होगा उसके बाद में SEO वाला ठीक है SEO वाला उसके बाद में अब यहाँ पर हमारा तीसरा अपडेट होगा तो आप देशकते हैं जो प्लाजिन थे वो यहाँ पर अपडेट आ रहा था वो हट चुके हैं और आप नीचे भी देशकते हैं Success Complete ठीक है उसके बाद में आपको यहाँ पर करना क्या है हम यहाँ पर होम पर Simply Click करेंगे जैसे होम पर Simply Click कर देते हैं तो हमारा यह Home Page यहाँ पर Open हो जाएगा उसके बाद में अब हम देख लेंगे कोई अपडेट मांग तो नहीं रहा है तो हम क्या करेंगे यहाँ पर इसे एक बार Refresh कर लेंगे या फिर आप इसे Dashboard पर Simply Click करेंगे तो आप देख सकते हैं अपडेट मांग रहा है तो हम यहाँ पर Update पर Simply Click करते हैं अब हमने यहाँ पर WordPress भी Update कर दिया है थिम्स हैं यह आपको देख में मिलना है तो कहने के मतलब है जो WordPress के थिम्स है वो Update नहीं हुए है तो हम यहने All Select पर Simply Click करेंगे Update थिम्स पर हम Simply Click कर देंगे अब जो भी आपके थिम्स थे वो यहाँ पर Update होना शुरू हो जाएंगे जिसकी आप यहाँ पर देख सकते हैं दो Update हो गए है और हमारा तीसरा भी यहाँ पर Update हो जाएगा और उपर जो Red Color में आइकन देखने को मिला है वो हट जाएगा ठीक है और हमारे तीनों यहाँ पर Update हो चुके हैं पूरी तरीके से देख सकते हैं और वो जो Red Color का इकन आ रहा था अपडेट का वो हहाँ पर हट चुका है उसके बाद में आप यहाँ से Back भी कर सकते हैं ठीक है या फिर Go To Themes पर भी किलिक कर सकते हैं तो हम क्या करेंगे यहां से एक बार रेफरेज कर लेते हैं ताकि अगर कोई भी होगी समस्या तो यहाँ पर अपने आप ही हो जाएगी ठीक है तो आप देख सकते हैं सारी चीजे अपडेट हो चुकी है ठीक है इस तरीके से आप देखेंगे उसके बाद में अपडेट पर सिंपली किलिक करके और हम पर आप सिंपली किलिक करें आ जाएंगे सामने ठीक है अब अपनी set health देखेंगे अगर set health जो आपकी गड़बर दिखा रहा था और कोई भी update थे तो वो update जानी की update कर देते हैं तो जो आपकी set health है वो good हो जाएगी ठीक है देख सकते हैं set health है वो good हो चुकी है home पर हम आते हैं और आप यहाँ पर भी देख पा रहा है जो आपकी set health है वो यहाँ पर good दिखा रहा है और इस तरीके से अगर आप अपनी website को mobile में ही manage करना चाहते हैं तो बहुत ही आराम से कर सकते हैं अगर आपका कोई भी सवाल है या कोई भी confusion है तो मुझे नीचे comment section में दे सकते हैं मिलते है नास वीडियोस में